Hello everyone, welcome to NCERT Physics by AmiT PateL, class 12 physics, chapter number 5, magnetism and matter, lecture number 5.3। आज के लेक्चर में हम Bar Magnet Solenoid की सिमिलैरिटी देखेंगे, मतलब कि Solenoid के एक्सियल पे magnetic field प्रूव करेंगे जो Bar Magnet के एक्सिस पे होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सिमिलैरिटी प्रूव करेंगे। फिर Bar Magnet के ऊपर टॉर्क का फार्मूला डिराइव करेंगे, जैसे आपने सेकेंड यूनिट में इलेक्ट्रिक डायपोल के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर टॉर्क का फार्मूला डिफाइन किया था। फिर ये लिए ये आपका टॉपिक नया होगा, time period for oscillation of magnetic dipole in a uniform magnetic field, magnetic dipole in a uniform magnetic field. फिर पोटेंशियल एनर्जी, जैसे सेकंड यूनिट में आपने डेरिवेशन किया था, सेम डेरिवेशन यहाँ पे मैग्नेट के लिए होगा magnetic field के अंदर। एंड लास्ट में Gauss law for magnetism होगा। तो आप अच्छे से ध्यान से देखना, ठीक है। 110% आपको समझ में आ जाएगा सब। और फिर भी कोई डाउट रहे तो आप कमेंट में या तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके, चलो। Bar magnet as equivalent to solenoid, और I can say similarity bar between bar magnet and solenoid. तो यहाँ पे मैं क्या प्रूव करूँगा कि अगर एक Solenoid होगा, देखो ध्यान से देखना, यहाँ पे अगर एक Solenoid मैं कंसिडर करूँ, अगर एक Solenoid ऐसे मैं यहाँ पे कंसिडर करूँ, तो इनकी जो एक्सियल लाइन होगी, इनकी जो एक्सियल लाइन होगी, तो एक्सियल लाइन पे कोई पॉइंट पी पे जो magnetic field होगा वो आपको पता है Bar Magnet की जो एक्सियल लाइन पे magnetic field होगा उसके बराबर मुझे प्रूव करना है, ठीक है। तो अगर दोनों की एक्सियल लाइन पे मैंने सेम magnetic field प्रूव कर दिया, एक magnetic field आपने निकाल लिया है, ठीक है, Bar Magnet की एक्सियल लाइन पे, यस और नो, क्लियर, तो वो तो आपके पास है ही। तो इस Solenoid की एक्सियल लाइन पे मैं magnetic field जो Bar Magnet के Bar Magnet के एक्सियल पॉइंट पे था उसके बराबर प्रूव करूँगा, तो यहाँ पे दोनों के बीच में सिमिलैरिटी प्रूव हो जाएगी, ठीक है। तो ये स्टार्ट करने से पहले थोड़ा मैं आपको रिवाइज करवा दूँ। आपको पता होगा कि प्रीवियस यूनिट के अंदर ना आपने एक करंट कैरिंग रिंग को कंसिडर किया था ऐसे, यस और नो। मानो कि करंट कैरिंग रिंग कंसिडर करूँ जिसके अंदर करंट फ्लो करे आई के बराबर, जिसके अंदर करंट किसके बराबर फ्लो करे, आई के बराबर, और जिनकी रेडियस, जिनकी रेडियस में कैपिटल आर के बराबर कंसिडर करूँ और ये इनका एक्सिस कंसिडर करूँ। तो आपने ये एक्सियल पॉइंट पे, आपने ये एक्सियल पॉइंट पे magnetic field निकाला था। अगर ये डिस्टेंस में आर के बराबर या तो एक्स के बराबर यहाँ पे कंसिडर करूँ, तो ये पॉइंट पी पे हमने magnetic field का फार्मूला यूज़ किया था, याद करना आप, तो बी मैंने ऐसे लिखा था, यस और नो, खाली हाँ ना बोलना, म्यू नॉट आई, ठीक है। फिर देखो नंबर ऑफ टर्न्स, तो यहाँ पे सिंगल टर्न्स थी, अगर एन नंबर ऑफ टर्न्स होगी तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, एन के बराबर, यस और नो, इनटू रेडियस स्क्वायर, तो रेडियस स्क्वायर क्या था, R square, divide by two. फिर से देखो रेडियस स्क्वायर प्लस ये जो डिस्टेंस है उनका square x square power of three by two. ये हमने magnetic field डिफाइन किया था on the axial point of या तो on the axis of current carrying ring, ठीक है। तो ये जो फंडा है उसी को यूज़ करके ना मैं Solenoid की वजह से यहाँ पे कोई पॉइंट पी पे ना magnetic field प्रूव करूँगा कि जो आपके Bar Magnet की एक्सियल पे जो magnetic field होगा उनसे सेम मिलेगा, ठीक है। तो मैं बोल पाऊँगा कि Bar Magnet और Solenoid दोनों सिमिलर है। तो यहाँ पे देखो कि एक ए रेडियस वाली आपको Solenoid कंसीडर करनी है, ठीक है। इनके ऊपर ना ऐसे मानो कि आपने टर्न्स बना के रखे, ठीक है, ऐसे कंसीडर कर लो, ठीक है। इनके ऐसे टर्न्स है Solenoid के, यस और नो, क्लियर, समझ में आ रहा है ना। चलो, तो उनसे एक्सिस पे कोई पॉइंट पी है जो कितने डिस्टेंस पे, सेंटर से आर डिस्टेंस पे, ठीक है। तो वहाँ पे magnetic field आपको फाइंड आउट करना है। सबसे पहली बात, इनकी जो टोटल लेंथ है वो टू एल के बराबर है, सो इनकी नंबर ऑफ टर्न्स पर लेंथ क्या होगी, total number of turns divide by two L के बराबर, यस और नो। फिर मैंने एक क्या कंसिडर किया, एक सेगमेंट कंसिडर किया, ये वाला, ये सेगमेंट मैंने कंसिडर किया, और ये सेगमेंट, ये जो आपकी सेंटर है उनसे कितने डिस्टेंस पे, उनसे एक्स डिस्टेंस पे, और सेगमेंट का जो थिकनेस है वो डी एक्स के बराबर है। अब देखो टोटल नंबर ऑफ टर्न्स इनकी एन के बराबर, number of turns per unit length small N के बराबर, तो मैं बोल सकता हूँ ये डी एक्स के अंदर नंबर ऑफ टर्न्स कितनी होगी, अगर यूनिट लेंथ के अंदर एन के बराबर होगी तो डी एक्स के अंदर कितनी नंबर ऑफ टर्न्स होगी, एन डी एक्स होगी कि नहीं, यस और नो, क्लियर। तो वो एलिमेंट के अंदर नंबर ऑफ टर्न्स क्या होगी, एन डी एक्स। दूसरी बात कि ये जो डी एक्स एलिमेंट है, ये जो यहाँ पे आपका डी एक्स एलिमेंट है वो सेंटर से कितना दूर है, एक्स। तो मैं बोल सकता हूँ कि ये जो बाकी का डिस्टेंस होगा यहाँ से लेके ये वाला जो डिस्टेंस होगा वो आर माइनस एक्स के बराबर होगा, यस और नो, यस और नो, ये किसके बराबर होगा, आर माइनस एक्स के बराबर। तो पहले मैं क्या करूँगा कि ये जो एलिमेंट है उसकी वजह से magnetic field फाइंड आउट करूँगा पी पे, और फिर उनका इंटीग्रेशन करूँगा पूरे लेंथ के लिए। तो यहाँ पे देखो इनसे सिमिलैरिटी मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ कि ये स्मॉल एलिमेंट की वजह से magnetic field में डी बी कंसिडर करूँ। देखो mu naught into I, so mu naught into I, यस और नो, क्लियर? ये म्यू नॉट इंटू आई। चलो फिर नंबर ऑफ टर्न्स, ये डी एक्स के अंदर नंबर ऑफ टर्न्स कितनी, N D x into radius square, इनकी रेडियस किसके बराबर है, ए स्क्वायर जो यहाँ पे आर था, clear, divide by two into A square मतलब रेडियस स्क्वायर, तो ये देखो ये थी ना आपकी रेडियस आर, ठीक है, तो स्क्वायर और distance square power of three by two, तो यहाँ पे डिस्टेंस एक्स था लेकिन यहाँ पे इनके लिए क्या होगा, आर माइनस एक्स होगा, तो उनका स्क्वायर और उनका पावर कितना, three by two. I hope सबको यहाँ तक क्लियर हो गया ये फार्मूला क्यों मैंने कैसे यूज़ किया, ठीक है। Now next point, if R is very much greater than A, ये जो आर डिस्टेंस है वो कंपेयर टू रेडियस वो काफ़ी ज़्यादा हो, एंड सेकेंड कंपेयर टू ये जो डिस्टेंस है एक्स बिटवीन एक्सिस, ठीक है, इक्वेटोरियल लाइन और उनका जो डी एक्स एलिमेंट है उनके बीच से भी काफ़ी ज़्यादा हो, तो हम क्या करेंगे कि ये जो ए स्क्वायर होगा ना उनको नेग्लेक्ट करेंगे। यस और नो, क्लियर, यस और नो। और ये जो यहाँ पे एक्स है ना उनको भी हम क्या कर देंगे, नेग्लेक्ट कर देंगे। तो ऊपर का फार्मूला देखो क्या बन जाएगा, D B is equal to mu naught, ये रहा mu naught N N I into A square और ए डी एक्स यहाँ पे रहा। ये देखो two R to the power of three by two. अब देखो यहाँ पे सेकेंड थिंग, ये आर माइनस एक्स स्क्वायर था तो एक्स को नेग्लेक्ट किया तो R square power of three by two बनेगा, R square power of three by two होगा तो खाली बचेगा कौन, आर क्यूब, खाली बचेगा कौन, आर क्यूब। तो ये जो magnetic field मिला, this magnetic field is due to small element d x, ठीक है, क्लियर। हमें तो total magnetic field find out करना है Solenoid की वजह से। तो अगर ये मेरा ओरिजिन मैंने यहाँ पे कंसिडर किया है सेंटर पे, यहाँ पे अगर ओरिजिन है तो यहाँ से देखो लेंथ किसके बराबर होगी, एल के बराबर, ठीक है। तो ये वाली साइड पे मैं माइनस एल ऐसे भी बोल सकता हूँ ना, अगर साइन के साथ बोलूँ तो। तो इंटीग्रेशन जो होगा that will be from minus L to L, ठीक है। तो ये जो एलिमेंट के लिए इंटीग्रेशन होगा डी एक्स के लिए that will from minus L to L, ठीक है। So total magnetic field B is equal to integration from minus L to L mu naught N I A square d x divide by two R cube, जो यहाँ पे था वही है, same, that is similar as above, है ना। So mu naught N I A square divide by two R cube, all this parameter are constant. So मैंने यहाँ पे ऐसे लिखा। वेरिएबल कौन होगा, thickness of the element, so d x minus L to L. अब देखो आपको भी पता है सिंपल इनका इंटीग्रेशन मुझे करना है, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट।
तो सबको पता है इंटीग्रेशन क्या होगा इनका, ठीक है, एक्स इंटीग्रेशन होगा, लिमिट रहेगी उनकी, lower limit minus L, upper limit क्या होगी plus L, upper limit minus lower limit करोगे तो एल माइनस माइनस एल क्या बनेगा टू एल। तो ये मैंने साथ में लिख दिया। अब देखो कि ये जो फार्मूला है, ठीक है, यहाँ पे इसको ना थोड़ा मैं चेंजेस कर रहा हूँ कि इनके यहाँ पे अगर मुझे ए लेके आना है एरिया, ठीक है, तो देखो रेडियस स्क्वायर ऑलरेडी है, तो पाई से मल्टीप्लाइड करूँ, पाई से डिवाइड करूँ, ये दिखा पाई आपको, यस और नो। ये देखो पाई से मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाइड किया और ये पाई से क्या किया, डिवाइड किया, ठीक है। आप बोलोगे कि सर ऐसा क्यों किया, क्योंकि ये मुझे ना पूरा एरिया दे देगा टर्म्स, यस और नो, क्लियर। दूसरी बात कि ये जो टर्म्स है, ठीक है, उनको मैंने और एक चेंज किया। आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे मिलेगा कि टू से मल्टीप्लाइड किया और ये देखो टू से डिवाइड किया, तो ये टू टा टू का क्या बन गया, फोर बन गया, ठीक है, यस और नो, क्लियर। तो ये देखो पाई इंटू ए स्क्वायर क्या बन जाएगा, एरिया बन जाएगा। सेकेंड थिंग, ये जो एन इंटू टू एल होगा, ये टू एल तो है ही ना, ठीक है, तो ये जो एन इंटू टू एल होगा वो आपकी क्या बनेगी, आपको पता है, अभी मैंने आपको आगे एक इक्वेशन लिखा था कि number of turns per unit length small n is equal to N divide by two L, so N into two L is equal to capital N होगा कि नहीं, टोटल नंबर ऑफ टर्न्स। तो देखो यहाँ पे वो क्या बन जाएगी, टोटल नंबर ऑफ टर्न्स। तो पाई एक ए स्क्वायर की जगह पे area, N into two L की जगह पे टोटल नंबर ऑफ टर्न्स, और ये देखो यहाँ पे फोर पाई आ गया और ये टू, ठीक है, जो टू से मल्टीप्लाइड और टू से आपने डिवाइड किया था। अब देखो सेकेंड थिंग, ये जो एन आई इंटू ए है, याद करो फोर्थ यूनिट, वहाँ पे हमने इनको मैग्नेटिक मोमेंट डिफाइन किया था। मैग्नेटिक मोमेंट वहाँ पे total number of turns N I A लिखा था और सिंगल टर्न्स होगा तो आई इंटू ए के बराबर। तो ये आपकी मैग्नेटिक मोमेंट बनेगी, एन आई ए की जगह पे देखो एम, क्लियर। तो this formula will be mu naught divide by four pi two M divide by R cube. तो ये आपका magnetic field बनेगा, ये आपका magnetic field बनेगा। कहाँ पे बनेगा, on the axial line of solenoid. अब थोड़ा सिमिलरिटी आप ना Bar Magnet के साथ करो। देखो यहाँ पे मैं दिखाता हूँ कि Bar Magnet के लिए अगर ए पॉइंट से कोई आर डिस्टेंस पे मैं magnetic field निकालूँ एक्सियल पॉइंट पे, तो याद है यहाँ पे magnetic field का फॉर्मूला क्या था, two M divide by R cube, yes और नो। तो सेम फार्मूला, सेम फार्मूला यहाँ पे मुझे किसके लिए मिला, Solenoid के लिए। तो मैं बोल सकता हूँ कि Solenoid और Bar Magnet के लिए सिमिलरिटी है, तो मैं बोल सकता हूँ ऐसे कि solenoid will behave like bar magnet, yes और नो।
यस और नो, क्लियर। तो solenoid, here we can say solenoid is equivalent to bar magnet. फिर देखो नेक्स्ट टॉपिक, और फिर से मैं याद करवाऊँ आपको, ये टॉपिक के अंदर सिमिलर वैसे ही है जैसे आपका फर्स्ट यूनिट के अंदर इलेक्ट्रिक डायपोल कहाँ पे था, इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर, ठीक है। वहाँ पे चेंज खाली कितना करना है, उनका फॉर्मूला डेरिवेशन सब सेम है, ठीक है। वहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड की जगह पे magnetic field बी लिखना है। वहाँ पे जो आपका इलेक्ट्रिक चार्ज होता था क्यू, उनकी जगह पे आप पोल स्ट्रेंथ लिखोगे क्यू एम। जहाँ पे आपकी इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट पी होती थी, वहाँ पे Magnetic Dipole मोमेंट आप एम लिखोगे, ठीक है। और कोई चेंज नहीं है यहाँ पे, ठीक है, यस और नो। तो मैं थोड़ा फिर से आपको वहाँ पे लेके जाऊँ। देखो यहाँ पे अगर ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर ध्यान से देखना, अगर मैं यहाँ पे एक डाइपोल को रखूँ, यहाँ पे अगर एक डाइपोल को रखूँ माइनस क्यू और ए प्लस क्यू, ऐसे जो इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ कोई थीटा एंगल बना दे, ठीक है। तो आपको पता है ना इनके ऊपर फोर्स एग्जर्ट होता था, क्यू मैग्नीट्यूड की बात करो तो Q N to L, Q N to L opposite direction में, और ये डाइपोल को क्या करेगा, टॉर्क एग्जर्ट होगा तो डाइपोल रोटेट करेगी और इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ अलाइन हो जाएगी, ठीक है। तो सेम यहाँ पर वैसे ही आपको Magnetic Field के अंदर Magnetic Dipole के लिए डेरिवेशन करना है। तो मानो कि अगर मैं फोर्स बोलूँ, ये देखो आपने बोला था ना इलेक्ट्रिक चार्ज के ऊपर अगर इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखूँ तो फोर्स कितना, इलेक्ट्रिक चार्ज के ऊपर फोर्स एग्जर्ट होता था F is equal to Q into E, जब कोई इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर होगा। तो अगर Magnetic Field में होगा तो देखो वही होगा फोर्स का एफ, ठीक है, क्लियर। क्यू की जगह पे पोल स्ट्रेंथ, इलेक्ट्रिक फील्ड की जगह पे क्या आ जाएगा, Magnetic Field, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पे देखो एक डाइपोल को आपने Magnetic Field के अंदर रखा वैसे ही, ठीक है। अब देखो ध्यान से कि ये नो साउथ पोल है और ये कौन सी पोल है, नॉर्थ पोल है, ठीक है। Magnetic Field की डायरेक्शन नॉर्थ टू साउथ, तो इनके ऊपर ये वाली डायरेक्शन में फोर्स एग्जर्ट होगा, यहाँ पे ये वाली डायरेक्शन में इनके ऊपर फोर्स एग्जर्ट होगा, ठीक है। सेकेंड थिंग कि ये जो इनकी डाइपोल मोमेंट होगी, Magnetic Dipole मोमेंट, वो कितना एंगल बनाएगी, थीटा एंगल बनाएगी विथ Magnetic Field. तो इनके बीच में ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा कि नहीं, ये वाला डिस्टेंस, यस और नो, ये डिस्टेंस परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा, क्लियर। और आपको भी पता है ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस आपने निकाला था, देखो यहाँ पे रहा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे भी एंगल थीटा कंसिडर करूँ तो साइन थीटा किसके बराबर होगा, N A divide by N two S, ये वाला डिस्टेंस जो टू एल के बराबर है। तो N A divide by N S, N A divide by two L, तो एन ए किसके बराबर बनेगा, तो एन ए आपका किसके बराबर बनेगा, टू एल साइन थीटा के बराबर। यस और नो, यस और नो, क्लियर। तो एन ए आपका किसके बराबर बनेगा, टू एल साइन थीटा के बराबर। मतलब मैं बोलूँ कि ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा बिटवीन दिस टू फोर्सेस, ठीक है, वो किसके बराबर है, देखो टू एल साइन थीटा के बराबर। ये डिस्टेंस किसके बराबर है, टू एल साइन थीटा। तो देखो टॉर्क का इक्वेशन होता है ना, टॉर्क किसके बराबर होगा, force into perpendicular distance. Force आपको पता है क्यू एम इंटू बी के बराबर, perpendicular distance N A, N A की जगह पे टू एल साइन थीटा, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ Q M into B two L sine theta. अब देखो सेकेंड थिंग कि Magnetic Dipole मोमेंट आपकी क्या होगी, pole strength into distance between two poles, तो Q M into two L, तो ये तो आपकी क्या बन गई, Magnetic Dipole मोमेंट, यस और नो, क्लियर। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ एम बी साइन थीटा। अब देखो जब ए क्रॉस बी लिखोगे आप, ठीक है, ये देखो ये प्रोडक्ट का साइन है यहाँ पे, ठीक है, क्लियर। अगर ए क्रॉस बी को आप ए बी साइन थीटा लिखोगे तो मैं यहाँ पे उल्टा बोल सकता हूँ ना, ए बी साइन थीटा को आप ए क्रॉस बी, बी भी लिख सकते हो। तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ एम बी साइन थीटा को आप एम क्रॉस बी लिखोगे तो ये आपका टॉर्क का इक्वेशन मिलेगा। याद रखना कि ये जो टॉर्क होगा that will be vector M cross B, और इनकी जो डायरेक्शन होगी, क्लियर, वो एम Magnetic Dipole मोमेंट और ये magnetic field दोनों से क्या रहेगी, परपेंडिकुलर, ठीक है। चलो अगर इसी के अंदर बी की वैल्यू में वन कंसीडर करूँ, थीटा की वैल्यू में 90 डिग्री कंसीडर करूँ, तो जो टॉर्क होगा वो किसके बराबर बनेगा, Magnetic Dipole मोमेंट के बराबर, यस और नो। देखो ये तो आप सबको पता है कि Magnetic Dipole मोमेंट का यूनिट वो पहले हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, ठीक है, क्लियर। चलो फिर नेक्स्ट, तो ये टॉर्क का डेरिवेशन मिल गया आपको, torque tau is equal to M B sine theta, clear. तो ये आपके Magnetic Dipole के ऊपर टॉर्क आपका एग्जर्ट होगा, ठीक है। चलो फिर नेक्स्ट, चलो फिर नेक्स्ट टॉपिक है derive time period of oscillation for dipole in a uniform magnetic field. आपको ना डाइपोल के ऑसिलेशन के लिए टाइम पीरियड डिफाइन करना है, ठीक है, आपको पता चल गया है, ठीक है। तो ऐसे कोई क्वेश्चन डेरिवेशन के लिए पूछा जाए तो उनका डेरिवेशन है। तो अब देखो कि जब भी डाइपोल आपका magnetic field के अंदर होगा, जब भी डाइपोल Magnetic Dipole आपकी magnetic field के अंदर रहेगी, ठीक है, तो अगर ये Magnetic Dipole मैं कंसिडर करूँ तो इनकी वजह से ना जो टॉर्क एग्जर्ट होगा वो डाइपोल को magnetic field के साथ अलाइन करने के लिए एक्ट होगा। मतलब देखो ये वाले डायरेक्शन में टॉर्क एग्जर्ट होगा बाय magnetic field, यस और नो।
क्लियर। अगर मैं बोलूँ, ठीक है, कि ये डाइपोल को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एक्ट हो रहा है यहाँ पे टॉर्क, अगर मैं बोलूँ कि आपको ना इनको वैसे ही रखना है तो ये काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में उतना ही टॉर्क अपोजिट डायरेक्शन में एग्जर्ट करना पड़ेगा कि नहीं, यस और नो, क्लियर। अगर उनको वही पोजीशन पे रखना है, इक्विलिब्रियम पोजीशन पे रखना है, तो जितना magnetic field की वजह से टॉर्क एग्जर्ट होगा उतना ही टॉर्क आपको एक्सटर्नली अप्लाई करना पड़ेगा। तो अगर ये magnetic field का torque M B sine theta, देखो torque tau is equal to, you know this formula, yes और no. So if I consider theta is very small, so this will be M B theta. So opposite torque to keep the dipole in equilibrium will be tau is equal to minus M B theta. Now you will know that, uh, what this negative sign indicate. It indicate opposite direction to the torque exerted by the magnetic field. From the class 11th आप ये रिलेशन जानते हो कि moment of inertia into angular acceleration, ठीक है, is equal to torque tau. आप क्लास का 11th का 7th यूनिट ओपन करो, वहाँ पे मिल जाएगा relation. Now this alpha is angular acceleration, so this is d square theta divided by dt square, double differentiation of angular displacement, yes or no. तो I M d square theta divided by dt square, tau is equal to minus M B theta. तो अगर d square theta divide by dt square को यहाँ पे सब्जेक्टिव रखो, ठीक है, so this will be minus M B theta divide by I M. अगर देखो इनको आप कंपेयर करो हार्मोनिक मोशन वाले फार्मूला के साथ, तो वहाँ पे तो देखो क्लास 11th याद करोगे तो वहाँ पे एक रिलेशन मिलेगा आपको, d square x divide by d t square is equal to minus omega square x, minus omega square x. ये रिलेशन आप सबको याद होगा शायद, ठीक है, क्लास 11th में आपने लास्ट यूनिट के अंदर ये स्टडी किया था, क्लियर। तो उनसे समय हो, ये आपकी कौन सी मोशन होगी, रोटेशनल मोशन होगी, ठीक है, क्लियर। तो इनको एंगुलर मोशन में भी कंसिडर कर सकता हूँ। तो यहाँ पे ये जो रिलेशन होगा, तो ये देखो x की जगह पे यहाँ पे कौन है, थीटा है, ठीक है, क्लियर। तो ये जो minus M B divide by moment of inertia है, ठीक है, उसको मैं किसके बराबर कंपेयर कर सकता हूँ, ओमेगा स्क्वायर के साथ। देखो ये वाले टर्म्स को यहाँ पे दिख रहा है आपको, इनके साथ, ठीक है। तो कंपेयर करो तो omega is equal to under root of M B divide by I M मिलेगा। याद रखो I am कौन है, आपकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, ठीक है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया।
एम आपकी magnetic dipole moment and B कौन है आपका मैग्नेटिक फील्ड। तो जैसे आप सबको पता है कि omega is equal to two pi by T, या तो T is equal to two pi divide by omega करो, ठीक है। तो इनका रिलेशन क्या डिफाइन होगा, ठीक है। तो ये देखो आपको ये रिलेशन क्या मिलेगा, टाइम पीरियड टी। अब देखो यहाँ पे आपको टाइम पीरियड के लिए रिलेशन डिफाइन करना है, यस और नो। तो T is equal to two pi divide by omega, omega is equal to two pi by T, ठीक है। तो रिलेशन क्या मिलेगा आपको, यहाँ पे इनको रिप्लेस करो सिंपल। देखो ओमेगा की जगह पे टू पाई बाई टी लिखूँ तो टू पाई, ये इन लोगों ने यहाँ पे टू पाई से टू पाई से किया मल्टीप्लाइड, ठीक है। तो two pi divide by T is equal to under root of M B divide by I M. So T is equal to T is equal to two pi under root of I M divide by M B, same relation, ठीक है। देखो ये वाला टाइम पीरियड का रिलेशन है, ये भी टाइम पीरियड का ही रिलेशन है, लेकिन यहाँ पे ओमेगा की जगह पे क्या किया, टी लाने के लिए टू पाई से दोनों साइड मल्टीप्लाइड किया, तो टू पाई बाई ओमेगा क्या बन गया, टी, और ये आपका ओमेगा का फार्मूला। अगर कोई पूछे कि मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करो, तो मैग्नेटिक फील्ड के लिए क्या करोगे, सिंपल बी को सब्जेक्टिव करना है, ठीक है। तो अंडर रूट निकालने के लिए जो भी आपको स्क्वायर करना है वो करो और बी को आप सब्जेक्टिव करो, तो आपको ये मिल जाएगा मैग्नेटिक फील्ड। क्लियर। चलो फिर नेक्स्ट टॉपिक है, जैसे आपका इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर टॉपिक था वैसे ही टॉपिक है यहाँ पे, ठीक है। ये वाला potential energy of magnetic dipole in a magnetic field, ठीक है। जैसे आपने इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर इलेक्ट्रिक डाइपोल के लिए किया था, सेम वैसे ही, ठीक है। तो यहाँ पे पता है ना कि टॉर्क सब आप एक बार रीड कर लेना, आपको समझ में आ जाएगा कि मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो टॉर्क एग्जर्ट होगा वो किसके बराबर होगा, torque tau is equal to M B sine theta के बराबर होगा, यस और नो। तो मानो कि ये डाइपोल का डी थीटा रोटेशन हो, ठीक है, अगर डी थीटा रोटेशन हो तो डी थीटा के लिए जो वर्क डन होगा, ठीक है, तो वो वर्क डन आपको यहाँ पे निकालना है। अब देखो दूसरी बात कि आप सबको पता है ना कि इनके अंदर पोटेंशियल एनर्जी कब स्टोर होगी। देखो डाइपोल के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो टॉर्क एग्जर्ट होगा वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में यहाँ पे होगा, लेकिन जो एक्सटर्नल टॉर्क एग्जर्ट होगा, ठीक है, या तो ये जो वर्क डन होगा इनको ऑपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करने के लिए, ठीक है, तो उनकी वजह से वहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होगी, ये याद रखना। क्लियर।
यस और नो, क्लियर। तो डाइपोल के लिए अगर मानो कि स्मॉल एंगल से इनको मैं टर्न करूँ, डी थीटा एंगल से इनको टर्न करूँ, कितने एंगल से टर्न करूँ, डी थीटा एंगल से, स्मॉल एंगल से, तो उनका वर्क डन क्या होगा, D W is equal to tau D theta. D W किसके बराबर होगा, टाउ डी थीटा के बराबर। टाउ का फॉर्मूला आपको पता है, एम बी साइन थीटा और डी थीटा ए रहा, यस और नो। तो ये आपको स्मॉल वर्क डन मिला। अब देखो कि अगर मैं बोलूँ कि डाइपोल को ना थीटा वन से लेके थीटा टू एंगल तक आपको रोटेट करना है, ठीक है, तो ये तो आपने खाली डी थीटा के लिए वर्क डन निकाला, और याद रखना ये जो वर्क डन निकलेगा ना वही वर्क डन वहाँ पे एनर्जी बनेगी। सिंपल में बोलूँ तो एक सिंपल लाइन में बोलूँ वर्क एनर्जी थ्योरम, जितना वर्क डन करोगे उतनी एनर्जी स्टोर होगी, ठीक है। तो मैं टोटल वर्क डन निकालूँ फ्रॉम थीटा वन से लेके थीटा टू के लिए, यस और नो, क्लियर। चलो तो यहाँ पे देखो जितना आप डाइपोल को रोटेट करोगे जितने एंगल से वैसे एनर्जी मिलेगी। तो वर्क डन क्या हुआ, थीटा वन से लेके theta two integration M B sine theta. मतलब देखो अगर डाइपोल यहाँ पे था थीटा वन एंगल पे और ऐसे आपने कर दिया, ठीक है, ये थीटा टू एंगल के लिए, यस और नो, तो इनके लिए जो भी आपने वर्क डन किया वही वर्क डन इनके अंदर एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होगा, ठीक है, क्योंकि आपका मैग्नेटिक फील्ड से जो टॉर्क एग्जर्ट होता था उनसे कौन से डायरेक्शन में, वो अपोजिट डायरेक्शन में। So M B constant, sine का इंटीग्रेशन क्या होगा, माइनस कॉस थीटा वन से लेके थीटा टू। फिर देखो माइनस मैंने बाहर निकाला तो माइनस एम बी, फिर देखो माइनस बाहर निकल लिया, upper limit minus lower limit, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कि वर्क डन आपको क्या मिला, minus M B cos theta two minus cos theta one, और ये जो वर्क डन है आपका थीटा वन से लेके थीटा टू के रोटेशन के लिए, तो वही वर्क डन उनके अंदर एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होगा, यस और नो। चलो अगर थीटा वन में 90 डिग्री कंसिडर करूँ, एट थीटा टू को थीटा कंसिडर करूँ, तो ये जो फार्मूला होगा तो कॉस 90 आप सबको पता है कितना होगा, जीरो होगा। तो फार्मूला आपका क्या रहेगा, minus M B cos theta, क्या रहेगा, minus M B cos theta, और ये किसके बराबर होगा, minus M vector dot B vector के बराबर। चलो इनके स्पेशल केसेस देखते हैं। So when theta is 90 degree, तो देखो यहाँ पे थीटा 90 डिग्री रखो तो इट एनर्जी क्या मिल गई, जीरो मिल गई, यस और नो। और ये वाले केस में आपका जो डाइपोल होगा, ये देखो ऐसे, ये magnetic field और जो डाइपोल होगा ना वो ऐसे रहेगा perpendicular to the magnetic field. Yes और नो, क्लियर। तो इनकी एनर्जी आपको क्या मिलेगी, जीरो मिलेगी। फिर देखो थीटा जीरो होगा। दूसरी बात, ये जो थीटा है ना वो याद रखना, थीटा क्या होगा यहाँ पे, angle between magnetic dipole moment and magnetic field. Theta क्या होगा, angle between magnetic dipole moment and magnetic field. Clear. चलो थीटा जीरो होगा सेकेंड केस के लिए, तो देखो ये माइनस एम बी होगा। और याद रखो ये वाले स्टेट में, ये देखो ये, ये वाला स्टेट होगा, ये आपका magnetic field होगा, ये आपका magnetic field uniform north to south, और इनके अंदर जो आपका Bar Magnet होगा ना वो ये वाले डायरेक्शन में होगा। उनकी डाइपोल मोमेंट ना magnetic field की डायरेक्शन में साउथ टू नॉर्थ ऐसे, ठीक है। तो इनके अंदर, इनके अंदर इस सबसे ज़्यादा स्टेबल इक्विलिब्रियम स्टेट में है और इनकी एनर्जी ना सबसे कम है। तो याद रखो जब भी सिस्टम की एनर्जी सबसे कम रहती है ना वो स्टेबल इक्विलिब्रियम स्टेट में रहेगा। तो ये कौन सा स्टेट होगा, एनर्जी मिनिमम होगी and this state will be stable equilibrium state. Yes और no, when magnetic dipole moment is in direction of magnetic field. Yes or no, clear. फिर next, when theta is 180 degree, now this is most unstable state. If I consider a magnetic field in this direction like this, and your bar magnet and your bar magnet is to be considered like this. This is a north pole, this is south pole. So magnetic dipole moment is in this direction, opposite direction to the magnetic field. So theta will be 180 degree. Cos 180 will be minus 1, so minus minus will be plus, and this energy is equal to MB. Energy किसके बराबर मिलेगी, MB के बराबर, ठीक है। तो ये सबसे कौन सा स्टेट होगा, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम, याद रखना मोस्ट अनस्टेबल स्टेट होगा। क्लियर है इतना, यस और नो। ये सबसे ज़्यादा अनस्टेबल स्टेट होगा। तो इनके स्पेशल केसेस है, जब भी आपको एग्जाम में अलग से पूछे कि also explain the special cases, तभी एक्सप्लेन करना है। अगर एनर्जी का डेरिवेशन पूछे तो आप लोग यहाँ तक करोगे, ठीक है, यस और नो, क्लियर। और आपको स्पेशल केसेस पूछे तो आप ये भी एक्सप्लेन करोगे साथ में, क्लियर। चलो फिर next topic, next Gauss law for magnetism.
यहाँ पे हम गॉस लॉ डिस्कस करेंगे। देखो मैं आपको ना पहले थोड़ा इलेक्ट्रिक का याद करवा दूँ। तो आपने इलेक्ट्रिक में गॉस लॉ ऐसे कुछ स्टडी किया था कि अगर एक गॉसियन सरफेस के अंदर कोई भी चार्ज इनक्लोज्ड होगा, ठीक है, तो उनका जो फ्लक्स लिंक्ड हो, फ्लक्स जो होगा वो किसके बराबर होगा, integration over the closed surface E dot D S is equal to sigma Q divide by epsilon naught. और ये सिग्मा क्यू क्या था, charge enclosed within Gaussian surface, net charge, net charge enclosed within Gaussian surface, yes और नो, क्लियर। और आपको पता है कि अगर एक प्लस क्यू और एक गॉसियन सरफेस है तो इनकी फील्ड लाइन आउटवर्ड डायरेक्शन में होगी, ठीक है। तो आपने ऐसा बोला था ना कि इनका फ्लक्स क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो होगा। अगर नेगेटिव चार्ज यहाँ पे मैं कंसिडर करूँ तो इनकी जो फील्ड लाइन होगी वो कौन से डायरेक्शन में होगी, इनवर्ड डायरेक्शन में। कौन से डायरेक्शन में होगी, इनवर्ड डायरेक्शन में। तो इनका जो फ्लक्स होगा वो क्या होगा, लेस देन जीरो होगा, नेगेटिव होगा। और अगर एक डायपोल को मैं यहाँ पे कंसीडर करूँ, ध्यान से देखना, अगर एक डायपोल मैं यहाँ पे कंसीडर करूँ और ये इनकी गॉसियन सरफेस कंसीडर कर लूँ तो देखो इनकी फील्ड लाइन ऐसे बनेगी कि नहीं, यस और नो, हाँ कि ना, यस और नो, क्लियर, ऐसे बनेगी ना। चलो तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे फ्लक्स आपका नेट चार्ज जीरो होगा तो ये वाले फार्मूला से भी फ्लक्स जीरो होगा। और सेकंड कि जितनी फील्ड लाइन ये सरफेस से बाहर निकलेगी, जितनी फील्ड लाइन यहाँ से बाहर निकलेगी वही फील्ड लाइन यहाँ से एंटर करेगी। तो आपको पता है ना, जब equal number of field line will emerge out of out of the surface and same number of field lines will enter to the surface, then the flux will be zero. अब देखो कि आपको भी पता है कि ये जो magnetic field लाइंस होगी आगे यहाँ पे बार मैग्नेट की, तो ये जो magnetic field लाइंस होती है ना वो क्लोज लूप बनाती है, मतलब यहाँ से निकलेगी तो वापस ऐसे आएगी आएगी, ठीक है। सेकेंड थिंग कि ये मैग्नेट का ना मोनोपोल पॉसिबल नहीं है, मतलब जैसे आपने यहाँ पे सिंगल चार्ज कंसिडर कर लिए तो वैसे मोनोपोल कहीं पे पॉसिबल नहीं होगा। तो मानो कि एक गॉसियन सरफेस में कंसिडर करूँ यहाँ पे, तो एक नॉर्थ पोल होगा और डेफिनेटली यहाँ पे एक कौन सी है, साउथ पोल है। तो जितनी भी फील्ड लाइंस देखो यहाँ से निकलेगी वो अंदर आने वाली है, यस और नो, ठीक है। तो जैसे आपका Gauss, Gauss law for electric field के इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंदर लॉजिक था, सेम लॉजिक यहाँ पे अप्लाई होगा कि same number of field line बाहर निकलेगी, same number of field line enter होगी। तो याद रखो कि यहाँ पे इनका जो नेट फ्लक्स होगा वो क्या होगा, हमेशा जीरो रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इनका स्टेटमेंट Surface integral of a magnetic field over a surface closed और ओपन इन ऑलवेज जीरो। क्यों? क्योंकि जितनी फील्ड लाइन एंटर करेगी सेम अमाउंट में फील्ड लाइन क्या करेगी, बाहर निकलेगी। Through any surface is zero. ये आपका गॉस लॉ फॉर magnetism है और इनको ऐसे भी लिखेंगे, integration over the closed surface B dot D S is equal to always zero. Yes और नो। अगर कोई बोले कि सर मैग्नेटिक मोनोपोल कंसिडर करूँ तो क्या होगा, सिंपल, ये एक न्यूमेरिकल भी है यहाँ पे, अगर कंसिडर करो तो, अगर एज्यूम करो तो, तो वो क्या होगा, Q M into mu naught के बराबर। यस और नो, ये आगे जाके हम डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी यहाँ पे हमें इनको मेंशन नहीं करना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो थोड़ा आपको एलिमेंट के फॉर्म में दिखा है, ठीक है, क्लियर, लेकिन सबका एक ही है। जब भी आपको गॉस लॉ फॉर magnetism पूछे तो इतना कर दो आप, यस और नो, क्लियर। जितनी फील्ड लाइन एंटर आउट होगी उतनी फील्ड लाइन इन होगी, तो फ्लक्स क्या रहेगा, जीरो। यस और नो। और isolated, isolated magnetic pole possible होगा नहीं, क्लियर। तो अभी मैं यहाँ तक रखता हूँ। आई होप सबको सब रिवाइज हो जाएगा अच्छे से, क्लियर समझ में भी आ जाएगा। फिर भी कहीं पे डाउट रहता आप लोगों को, ठीक है, तो विदाउट एनी हेजिटेशन आप कमेंट करो, मुझे मैसेज करो। Thank you, bye, have a good day.